So hello investors, welcome back to the channel. कैसे हैं आप सब? मैं आप सबका अपना property advisor Nitin Manchanda real estate से जुड़े हुए रेगुलर अपडेट्स आप सबके लिए लाता रहता हूं। और आज जिस लोकेशन पे खड़े हैं इसकी वीडियो मैं पहले भी शूट कर चुका हूं और काफ़ी अच्छे अच्छे शूट्स कर चुका हूं और काफ़ी हमने इसमें माल भी बेचा है। लेकिन अब इसमें नया फेस लॉन्च हो चुका है, PP green city phase 3 launch हो चुका है। जैसे कि आप मेरे राइट साइड में देख सकते हो, ये वॉल कवर्ड इसकी स्टार्ट हो चुकी है, कंस्ट्रक्शन इसकी स्टार्ट हो चुकी है। एक हमारा नया फेस आ रहा है एफ ब्लॉक क्रॉस करके, जो कि आपका क्लब हाउस के पास आ रहा है। वहाँ पर भी आपके अच्छे अच्छे नए नए प्लॉट्स आ रहे हैं। अगर मैं इस सोसाइटी की, इस टाउनशिप की लोकेशन की बात करूँ तो जैसे कि आप मेरे पीछे देख सकते हैं, ये आपकी सबसे पोर्श बेल्ट रहने वाली है। जीटी करनाल रोड पे आपका प्रोजेक्ट रहने वाला है। सेक्टर 83 सोनीपत की ये लोकेशन रहने वाली है। अगर मैं डिस्टेंस की बात करूँ, हरियाणा बॉर्डर से, दिल्ली बॉर्डर से बात करूँ तो आपका मैक्सिमम 12 किलोमीटर की डिस्टेंस रहने वाली है, यानी कि सिर्फ आपकी 10 मिनट की ड्राइव, मैक्सिमम 10 मिनट की ड्राइव पे आप दिल्ली को कनेक्ट कर सकते हो। और दूसरा, अगर मैं बात करूँ यहाँ पर मेजर डेवलपमेंट की, तो आप बने रहिए मेरी इस वीडियो के एंड तक। आप जानना चाहते हैं इस प्रोजेक्ट के बारे में क्या फ्यूचर डेवलपमेंट आने वाली है। Pp green city Sonipat sector 83 में आने वाला है, जैसे कि मैं आपको लोकेशन पे बताया है। फेज़ 3 इसका कुछ टाइम पर लॉन्च हो जाएगा। अभी जो हम इस पर लॉन्चिंग पे प्राइस कर रखा है हमने, जो 55,000 पे पर स्क्वायर यार्ड से हमारा लॉन्चिंग प्राइस स्टार्ट हो चुका है। इसमें हमारे पास कुछ प्री लॉन्चिंग के प्लॉट्स हैं जो कि आपके एफ ब्लॉक वाली साइड हैं, उसमें आपको आपकी चॉइस के प्लॉट्स आपको मिल जाएंगे। अगर मैं PP green phase city 2 की बात करूं, जिसमें हमारे लगभग मैक्सिमम प्लॉट सोल्ड आउट है। कुछ ही आपको प्लॉट्स में, कुछ ही आपको ब्लॉक्स में आपको फ्रेश एक या दो ही इन्वेंट्री मिलेगी। लगभग इसमें टोटली प्रोजेक्ट सोल्ड आउट है। अब हमारे पास सिर्फ एफ ब्लॉक में ही फेस प्लॉट्स अवेलेबल हैं। जैसे कि मैं आपको लोकेशन की बात कर रहा था, लोकेशन हमारी जीटी रोड की रहने वाली है, हाईवे की लोकेशन रहने वाली है। टोटल प्रोजेक्ट का लैंड पैच 45 एकड़ का लैंड पैच रहने वाला है। और भी काफ़ी अच्छे अच्छे यहाँ पर ब्रांड्स आ चुके हैं, जैसे कि एलडीको हो गया, गोदरेज हो गया, आपका पूरी ग्रुप हो गया, हीरो हो गया, डीएलएफ भी यहाँ पर अच्छा खासा लैंड बैंक ढूंढने की कोशिश कर रहा है। यहाँ पर भी डीएलएफ का प्रोजेक्ट आएगा। और जैसे जैसे आप इस बेल्ट के आगे आगे बढ़ते रहेंगे और आपके ज़मीनों के रेट हाई होते रहेंगे। आप यहाँ से लेफ्ट साइड चले जाइए, आप दिल्ली को कनेक्ट कर जाओगे। आप राइट साइड में जाओगे, आप पानीपत, करनाल, चंडीगढ़ को कनेक्ट करोगे। अगर मैं इस बिल्डर के बैकग्राउंड की बात करूँ तो बिल्डर का काफ़ी अच्छा बैकग्राउंड रह चुका है। बिल्डर ने, आपने जैसे द्वारका में वेगस मॉल सुना होगा, वो भी इसी की कंस्ट्रक्शन रह चुकी है। और काफ़ी अच्छे अच्छे प्रोडक्ट, जैसे एनएसपी हमारे काफ़ी था, एनएसपी में हमारे काफ़ी अच्छे अच्छे इन्होंने प्रोडक्ट डिलीवर्ड किए हैं। रानीबाग वाली साइड हो गया, और अब इनका PP green city 2, PP green city 1 इनका सेक्टर 27 में एक प्रोजेक्ट है। उन्होंने उस टाइम पर ये लॉन्च किया था 27,000 पे या 25,000 पे पर स्क्वायर यार्ड के रेट पे। आज वो ट्रेड करता है 55 में, कोई भी इन्वेंट्री नहीं मिलती, 60 to 65 के उस पर प्राइस पे ट्रेड करता है। तो अभी ये भी इनिशियल स्टेज पे है, अंडर कंस्ट्रक्शन प्रॉपर्टी है। 15 से 18 महीने में इसका पोजीशन आने वाला है और उसके अकॉर्डिंग इसका लुक्रेटिव पेमेंट प्लान रहने वाला है।
अगर मैं पेमेंट की बात करूँ तो आपकी इंस्टॉलमेंट्स में आपकी पेमेंट जाएगी। आप एफ ब्लॉक में देखोगे तो उसमें और आपको अच्छा लुक्रेटिव पेमेंट प्लान मिल जाएगा, आपको काफ़ी अच्छा टाइम मिल जाएगा पेमेंट करने का। दूसरा, अगर मैं कंस्ट्रक्शन अपडेट की बात करूँ तो मेरे हर एक ब्लॉक के रोड्स बन चुके हैं इस टाइम पर। STP वगैरह यहाँ पर बन रहा है, वाटर हार्वेस्टिंग प्लांट बन रहा है, पार्क से कुछ इन्होंने ग्रीनरी का काम भी स्टार्ट कर चुके हैं। जैसे कि आप मेरे पीछे देख सकते हो, इनका गेट भी बन चुका है, गेट भी इनका रेडी हो चुका है। और जैसे कि देख सकते हो ये टोटली आपकी 12 मीटर की रोड रहने वाली है। अगर मैं इसमें इंटरनल रोड्स की बात करूँ, 9 मीटर की, 12 मीटर की, 24 मीटर की और 45 मीटर की इसमें रोड रहने वाली है। काफ़ी अच्छे स्पेशियस इसमें प्लॉट्स रहने वाले हैं। एक और बेनिफिट है इस चीज़ का कि ये दीनदयाल की सोसाइटी है, गवर्नमेंट अप्रूव्ड, रेरा अप्रूव्ड ये प्रोजेक्ट रहने वाला है। दीनदयाल में आपको ये बेनिफिट होता है कि आप स्टिल्ट +3 बना सकते हो। इस टाइम पर जो परमिशन चल रही है, ग्राउंड प्लस आप 3 फ्लोर ऊपर बना सकते हो। स्टिल्ट पे आपकी पार्किंग रहेगी और आपके 3 फ्लोर रहेंगे। 180 गज से नीचे के प्लॉट्स रहेंगे। हरियाणा में क्या एक ड्रॉबैक है कि आप 180 गज से नीचे के प्लॉट्स की आप फ्लोर वाइज रजिस्ट्री नहीं करवा सकते हो, लेकिन ये दीनदयाल के प्लॉट्स है, इसमें आपको अच्छी बेनिफिट्स मिलेंगे कि आप इसमें फ्लोर वाइज रजिस्ट्री करवा सकते हो और फ्लोर वाइज आगे सेल भी कर सकते हैं। अगर मैं बात करूँ इसके प्राइसेस की, प्राइसेस काफ़ी रीजनेबल रहने वाले हैं। आज के टाइम पर इस प्राइसेस में कहीं पर भी प्रॉपर्टी नहीं मिलती। दिल्ली तो भूल जाओ, दिल्ली के आसपास वाले एरिया में भी प्रॉपर्टी नहीं मिलती इस रेट पे। प्राइसेस इसमें रहने वाले 61,000 रुपीज़ पर स्क्वायर यार्ड से लेकर 71,000 रुपीज़ पर स्क्वायर यार्ड, जो कि नेगोशिएबल प्राइस है। आपको काफ़ी अच्छा इसमें डिस्काउंट मिलेगा। मेरे पास कुछ पुरानी इन्वेंट्रीज इसमें अवेलेबल है, आपको प्राइस के लिए आपको जिसमें मैं आपको अच्छे प्राइसेस में इन्वेंट्री दे सकता हूँ। अगर मैं यहाँ पर बताऊँ कि आप यहाँ पर क्यों इन्वेस्ट करें, वाई सोनीपत, सोनीपत में ही क्यों हमें इन्वेस्ट करना चाहिए। गुड़गांव इस टाइम पर काफ़ी ज़्यादा ओवर प्राइस्ड हो चुका है, एक मिडिल क्लास बंदा वहाँ पर नई प्रॉपर्टी परचेस कर सकता। नोएडा वाली साइड देखे, काफ़ी ये मान के चले कि टोटली लगभग नोएडा आपका पूरा लीज पे है और दूसरा वहाँ पर भी काफ़ी रेट बढ़ चुके हैं। जो अब दिल्ली के आसपास की बेल्ट है वो एक सोनीपत की ही बेल्ट है, जो कि इस टाइम पर काफ़ी डेवलपिंग स्टेज पे है, जहाँ पर मेजर गवर्नमेंट की डेवलपमेंट आ रही है और साथ में आपके अच्छे अच्छे ब्रांड्स आ रहे हैं। अगर मैं बात करूँ तो गवर्नमेंट की डेवलपमेंट यहाँ पर आपका मेरे यहाँ से 11 से 12 किलोमीटर की दूरी पे खरखोदा है, जहाँ पर आपकी मेजर डेवलपमेंट्स आ रही हैं। आपका मारुति का प्लांट आ रहा है, मारुति का इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का यहाँ पर प्लांट आ रहा है, कम से कम 800 एकड़ का प्लांट रहने वाला है। दिन रात वहाँ पर काम चल रहा है, आप जाके कभी भी देख सकते हैं। दूसरा आपका IMT industrial management township हो गया, महिंद्रा एंड महिंद्रा, हीरो मोटरकॉर्प, आपकी दूसरी JBM की जो बसेज है, हमारी DTC buses है दिल्ली की, वो भी यहीं पर ही मैन्युफैक्चर होंगी। और दूसरा आपके वंदे भारत एक्सप्रेस वे के कोचेज़, जो आपकी ट्रेन है उसके जो कोचेज़ है वो भी यहीं पर ही मैन्युफैक्चर होंगे। तो काफ़ी अच्छा इंडस्ट्रियल हब बनने जा रहा है ये आपका। काफ़ी अच्छे कमर्शियल भी यहाँ पर डिलीवर्ड हैं। अब जो बाकी यहाँ पर सप्लाई डिमांड का गेम था, तो यहाँ पर रेजिडेंशियल की थोड़ी सी सप्लाई कम थी और डिमांड अच्छी थी, तो यहाँ पर काफ़ी अच्छे अच्छे रेजिडेंशियल प्रोजेक्ट्स आ चुके हैं। रेजिडेंशियल की इन्वेस्टमेंट सबसे सेफर इन्वेस्टमेंट मानी जाती है, तो आप मौका मत छोड़िए, अच्छे प्राइसेस पे प्लॉट्स उठाइए और अच्छे टाइम पर आपको एग्जिट भी करवाया जाएगा एप्रिसिएशन के साथ, अच्छे एक प्रीमियम के साथ।
दूसरा अगर मैं बात करूँ, हम बात कर रहे थे डेवलपमेंट की, तो आपकी जो ये रोड सीधा जा रही है आपकी डायरेक्ट दिल्ली की तरफ जा रही है, उसके बीच में आपका एक UER भी कनेक्टिविटी रहेगी। UER की जो कनेक्टिविटी रहेगी, अगर आप सोनीपत से एयरपोर्ट को कनेक्ट करना चाहते हो तो आप मैक्सिमम 30 से 35 मिनट या 40 मिनट्स की ड्राइव पे आप डायरेक्ट एयरपोर्ट को कनेक्ट कर सकते हो। बीच में आपको दिल्ली का ट्रैफिक देखने की, फेस करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप बारों बार हाईवे से जाओगे। और जो ये GT road है आपकी डायरेक्ट पंजाब से कनेक्ट करती है, और जो मेनली पंजाब का सारा का सारा क्राउड है, मेजर क्राउड आपका सिर्फ दिल्ली आता है इंटरनेशनल एयरपोर्ट कनेक्ट करने, तो आप यहाँ से डायरेक्ट IGI को एयरपोर्ट को कनेक्ट कर सकते हो और सारा का सारा ट्रैफिक डाइवर्ट हो जाएगा। आसपास के विसिनिटी की बात करूँ कि आसपास है क्या, हॉस्पिटल फैसिलिटीज़ से लेकर स्कूल फैसिलिटीज़, एजुकेशनल फैसिलिटीज़, सारी आपको यहाँ पर फैसिलिटीज़ अवेलेबल मिलेगी। कमर्शियल मार्केट्स होगी, हम भी अपने एक प्रोजेक्ट में कमर्शियल बनाने जा रहे हैं। दूसरा, 2 से 3 किलोमीटर के रेडियस में सारी यहाँ पर एजुकेशनल यूनिवर्सिटीज़, काफ़ी अच्छी अच्छी यूनिवर्सिटीज़, रिनाउंड यूनिवर्सिटीज़ डिलीवर्ड है। ऑपरेशनल इस टाइम पर आपने ऋषिहुड यूनिवर्सिटी का नाम सुना होगा, SRM university, Rajiv Gandhi education city, Ashoka university, OP Jindal university. तो ये टोटली एक एजुकेशनल हब भी कह सकते हैं यहाँ पे। तो आने वाले टाइम में यहाँ पर मान के चलिए कि आपका मोटा मोटा 10 लाख लोगों की एम्प्लॉयमेंट जनरेट होने जा रही है। तो जो लेबर क्लास होगी वो आपकी खरखोदा में स्टे करेगी, जो अपर क्लास होंगे उनको चाहिए होगा standard of living. Standard of living ये आपको अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स ही प्रोवाइड कर सकते हैं। जिनकी ब्लू कॉलर या वाइट कॉलर जॉब होगी वो यहीं पर ही आके स्टे करेंगे। और एजुकेशनल हब, सारी फैसिलिटीज़ है यहाँ पर, तो आप एक बारी ज़रूर विजिट कीजिए। हमारा ऑफिस, हेड ऑफिस NSP Pitampura में ही है, दिल्ली में ही है। साइट विजिट हम ही प्रोवाइड करते हैं, आप एक बारी विजिट कीजिए, चीज़ देखिए और अपना प्लॉट बुक करवाइए। Thank you. Mention number पे, हाईलाइटेड नंबर पे आप मेरे से प्राइस ले सकते हैं, बेस्ट टू बेस्ट मैं आपको प्राइस दे सकता हूँ। और नीचे दिए गए नंबर पे आप कॉल भी कर सकते हैं for more information. Thank you.